अब तुम सबको साथ बेगाना है ठीक है चलो शुरू करो नियाव लाव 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 लाव। मुझे किस ने मारा हेई दोरेमोन, चुप हो जाओ, अब ज्यादा शोर मचाया तो अच्छा नहीं होगा, समझ गए ना? जियान तो सब के साथ ऐसा ही करता है, वो कभी नहीं सुधरेगा, तुम में से किसी को चोड तो नहीं लगी न? चलो ठीक है, आज के लिए इतना ही काफी है, आज जियान का मूद इतना खराब क्यों था? ये लो, चल्दी करो, पॉल देगे साथ पैको, इसाथ, अरे वा, ये सब तो यहाँ खेल रहे है, खेलो पिटा सुनो जरा, या मैं भी यहाँ खेल सकता हूँ? हाँ डोरे मॉन, लोग जाओ, तुम लोग बहुत ज़्यादा शोर मचा रहे हो, क्या तुम्हें पता नहीं दूसरे लोग डिस्टर्ब हो रहे हैं, शोर मचाने की बजाए तुम्हें घर जाकर अपना होमवग करना चाहिए, समझते ही नहीं है, इससे क्या हुआ? जियान ने कहा हमें अपना होमवग करना चाहिए, मुझे तो लगता है इसकी तबियत खराब है, है ना नोबिता? यह ऐसा बेहेव क्यों कर रहा है? सुनो, जैको, देखा, शोर बंध हो गया, क्या तुम्हें कोई नया आइडिया आया? नहीं, भाईया क्या? भाईया, मुझे कोई नया आइडिया नहीं आ रहा, मुझे में टालेंट नहीं है, मैं हार मानती हूँ तुम्हारा मतलब क्या है? देखो, तुम्हें एक जीनियस हो, यह सच है, जैको, और एक दिन तुम इस देश की सबसे बड़ी कार्टूनिस बनोगी नहीं, डेडलाइन नस्दीक है, और मैंने एक भी पेज़ ड्रॉ नहीं किया है, यह अच्छी बात नहीं है, अब मैं क्या करूंगी बहिया? तुम चिंता मत करो, अब मैं तुम्हारी मदद करूंगा, ठीक है? तुम बिलकुल भी मत घबराना, जैको यह क्या करेंगे? मैं जाकर मोटियों से मिलता हूँ, जो कॉमिक क्लब का एडिटर है, और मैं उससे जाकर कहूंगा, डेडलाइन एक्स्टेंड कर दो नहीं तो, ठीक नहीं होगा रुख जाए बहिया, देखे बहिया, आप ऐसा नहीं कर सकते हैं लेकिन जैको हम सबने मिलकर डेडलाइन डिसाइड की थी, अब मैं शिकायत नहीं कर सकती अच्चा, ठीक है क्या बात है? श्ष्ष्ष्ष्ष्ष्व क्या हुआ? अगर हम शोर मचाएंगे तो जीयान हमें डाटेगा घबराओ मां जियान हमें तभी डांटेगा जब वो यहाँ पर होगा एई नोबिता सुनो जियान अब हम शोर नहीं मचाएंगे हाँ हमसे गलती हो गई हमें माद कर दो जियान मुझे तुम्हारी मदद चाहिए तो जैको कॉमिक लव बुक में कॉंटिब्यूट कर रही है ये कौन सा क्लाब है कॉमिक बुक्स के फैन्स मिलकर अपनी खुद की एक बुक क्रियेट कर रहे हैं नोबिता क्यों है ना हाँ, सब को इंतिजार है कि इस बार जैको क्या करेगी उसकी कॉमिक्स काफी इंट्रेस्टिंग होती है, क्यों है ना? हाँ! लेकिन पता नहीं जैको को क्या हो गया है, उसने अभी तक कुछ भी ट्रो नहीं किया कुछ भी नहीं? अब क्या होगा? उसके पास एक बहुत अच्छी स्टोरी का एडिया है, ये एंशिन्ट इजिप्ट की एक ट्राजिक लव स्टोरी है नोबिता सच में? ये तो बहुत अच्छा एडिया है जियान मेन क्यारेक्टर एक किंग है, जिसका आखरी नाम रामेन या आमेन है क्या एजिप्ट का किंग रामेन? लेकिन रामेन तो चाइना से थाना मैं समझ गया, जरूर ये किंग तूतन खामेन होगा जियान हाँ, ये वही है, किंग तूतन खामेन क्यारेक्टर जड्रॉ करने के लिए उसे कुछ इंफरमेशन चाहिए वो कैसे रहते थे, क्या पहनते थे? तो हम क्या कर सकते हैं? क्या तुम अपनी टाइम मशीन की मदद से एंचिट इजिप जा सकते हो और उसके लिए कुछ फोटोस खीच कर ला सकते हो? कुछ फोटोस खीच लाएं? क्या तुम्हें लगता है ये इतना असान है? तुम मुझे मदा कर रहे हो दो को रोक जाओ तुम बहुत सेलफिश हो गए हो समझ गया दर असल मैं जैको को ऐसी हलत में नहीं देख सकता मैं तुम सरे कुछ करता हूँ प्लीज मेरी मदद करो हमें उसकी मदद करनी चाहिए डोरे मौन हाँ सही कहा काम हो गया जियान हाँ थैंक यू थैंक यू जैको मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ देखो मेरे हाथ में इंक्षे डिजिप की कितनी सारी फोटोज है अरे जैको बात क्या है क्या तुम्हें खुशी नहीं हुई देखो इस तरह शोर मत मचाईए मैं एक नए आइडिया पर काम कर रही हूँ भाया आप मुझे डिस्टर्ब मत कीजिए एक नए आइडिया और वो क्या है मैं एजिप्शन स्टोरी पर नहीं सोच पाई तो मैं अब मिडल एजिस के यॉरप के बारे में सोच रही हूँ क्या कहा मिडल एजिस तो क्या आप तुम्हें इनकी जरूरत नहीं है मुझे कोई आइडिया नहीं आ रहा है मुझे स्टोरी चाहिए किंग आर्थर और राउंड टेबल की नाइट्स की जैसी किंग अर्थ और दे राउंड नाइट्स मैं समझ गया ये लो मिडल एजिस के यॉरप की फोटोस बहुत अच्छे नो बिता और हाँ इन्हे नाइट्स ऑफ दर राउंड टेबल कहते हैं जियान समझ गया थांक यू जैको मुझे राउंड नाइट्स की फोटोस मिल गई है अरे वो यहां तो नहीं है आखिर जैको चली कहां गई जैको तुम कहां हो तुम यहां पर क्या कर रही हो भाईया अब मैंने एक नया आइडिया सोच लिया है तुमने नाइट्स ऑफ राउंड टनियन का आइडिया छोड़ दिया तो अब तुम्हें यह फोटोस नहीं चाहिए तो अब तुम्हें कहां की फोटोस चाहिए अमेरिका या चाहिए ना आप जाहिए यहां से मैं चाहती हूँ कि आप मुझे अकेला छोड़ दे मेरे लिए कुछ भी करने की जरूरत नहीं है बस जाहिए यहां से मुझे एक ऐसी जगह चाहिए चाह मैं आराम से बैट कर ड्रॉ कर सकूँ मैं क्या करूँ लेकिन यह सब मैं तुम्हारे लिए ही कर रहा था समझा, अब मैं ऐसा नहीं करूँगा एक ऐसी जगह जहां तुम ना हो जियान हाँ मैं यह अच्छी तरह समझ सकता हूँ जैको कैसा फिल कर रही होगी क्या तुम कुछ नहीं कर सकते अगर मैं ये सोच भी लूँ कि मैं उसे अकेला छोड़ दूँगा तो भी मैं बार-बार उसके रूम में जागता रहूँगा डोरे मौन क्या तुम दोनों किसी ऐसी जगे को जानते हो जहां मैं जैको को परेशान ना कर सकूँ बोलो मैं समझ गया ये ठीक रहेगा इस बटन को प्रेस करते ही ये एक आदमी के रहने लाइक रूम बन जाएगा इसमें बैटकर जैको अपना काम कर सकती है रुको क्या तुम दोनों जाकर जैको को ये बात समझा सकते हो पर क्यों अगर मैं गया तो वो कहेगी मैं उसे परेशान कर रहा हूँ प्लीज मान जाओ ठीक है चले डूरेमॉन हम अभी जाते हैं ये हम पर छोड़ दो तुम कितने अच्छे हो देखो इसका धक्तन तब तक नहीं खुलेगा जब तक तुम्हारा काम पूरा नहीं हो जाता जैको सच में? इसके अंदर टाइम अलग स्पीड पर चलता है इसमें बिताया गया एक पूरा दिन बाहर के सिर्फ ए घंटे के बराबर होता है तो अगर मैं अंदर तीन दन बिताऊंगी तो बाहर सिर्फ तीन घंटे ही भीतेंगे हाँ सही कहा ये तो कमाल का रूम है ये फोर्च डाइमेंशनल रूम है अपनी ज़रूरत की सारी चीजे तुम्हें यहां मिल जाएंगी जैको अगर तुम्हें भूख लगे तो रेफ्रिजरेटर से कुछ निकाल लेना समझ गई ठीक है, all the best थांक यू क्या हुआ? वो खुश है, अब तुम्हें उसे दिस्टरब नहीं करना है समझ गया कोई आवाज नहीं आ रही क्या वो ठीक है? जैको, best of luck जब तक काम पूरा नहीं होगा, मैं यहीं रहूंगा चलकर देखता हूँ कि जैको ने क्या ड्रॉव किया होगा जैको जैको हे जैको, मोटियो तुमसे मिलने आया है क्या मैं उसे वापस भेज़ दूँ? अरे यह तो खुला हुआ है इसने काम पूरा कर लिया लगता है, आज यह बहुत ठक गई है तुम आराम से रेस्ट करो जैको मैं यह जाकर मोटियो को दे दूँगा क्या, उसने पूरा कर लिया? जरा मुझे दिखाओ, जियान अगर फिर से इसने कुछ ऐसा वैसा कहा तो आज यह मुझसे नहीं बचेगा बिग ब्रादर, यह तो एक बड़ा कॉमन सा टॉपिक है एक ऐसा लड़का जिसे दूसरे लोग पसंद नहीं करते और जो अपनी छोटी बेहन की मुसीबतें बढ़ाता रहता है मुझे इस बेहन के लिए बहुत दुख है ऐसे भाई से तो कोई भी दूर रहना पसंद करेगा जैको ने काम कर लिया होगा पता नहीं, देखो यहां तो मोटियो भी है तुमने सही कहा उसने काम पूरा कर लिया हे जियान नोबिताट डोरे मा अरे तुम रो क्यों रहे हो यह कमाल की स्थोरी है जैको ने कमाल कर दिया क्या सच में? इस कहानी में एक लड़का है जो अपनी बेहन से बहुत प्यार करता है लेकिन उसे हमेशा मुश्किल में डाल देता है वो अपने बेहन के लिए हमेशा मुझे के लिए खड़ी करता है वो कहती है कि वो अपने भाई से बहुत प्यार करती है एक प्यारी छोटी बेहन और किसी भी काम ना आने वाला भाई आप इतना शोर क्यों मचा रहे हैं जैक को मैं ठब गई हूँ मुझे थोड़ी दर सोने दी जै प्लीज सॉरी मुझे माप कर दो अब मैं अभी तुम्हें परिशाद नहीं करूँगा जैक को